प्रकाश जिस तरह का रियाक्शन ओला एलेक्ट्रिक को मिला है पोस्ट लिस्टिंग कोई फ्रेश व्यूज क्योंकि इवरा कल हम यही बात करे थे कि हीरो मोटो कॉप जो एक लेगसी प्लेयर है वो भी अपना आगे चल कर बाकी सभी लेगसी प्लेयर अपनी इवी में मारकेट शेर बढ़ाने के लिए पैसा खर्च करेंगे और उसकी तरफ कदम बढ़ने लगे हैं कुछ थोड़ा सा चेंज वो फाडा के डेटा में दिखाई दिया है लेकिन उसके सामने ओला कंस्टिंग एक लिस्टिड प्लेयर है दूसरी तरफ अब वो मोटर बाइक सेग्मेंट में भी आ गया है जिसमें थोड़ा सा और एक्स्ट्रा एज़ शायद इनके फेवर में जा सकता है निवेशकों को सोचना चाहिए इसके बारे में इन लेवल्स पर या दूर है अजितर ओला के आईविल के बाद एक बहुत ही स्ट्रॉंग फोबो की फीलिंग है मैं जिसे भी बात करता हूँ वमेशा वो यह कहते हैं कि हमने सोचा नहीं था कि इतनी जल्दी इतना अपसाइड इसमें दिख जाएगा और उसके कही कारण हो सकते हैं टेक्निकल कारण है कि फ्लोट थोड़ा कम है अभी भी इंस्ट्रिशनल पैसा जो आया है वो लॉक-इन के अंडर है दूसरा अलोकेशन करना ही पड़ता है आपको ऐस इन इस्ट्रिशन कही बार क्योंकि स्पेस में लीडर है या एक ही रेप् क्योंकि इन सब कंपीज में होता ही है कि प्रॉफिट आने का जो टाइम लगता है उसके दरम्यान बहुत चीजे उतार चड़ा बहुत आपको दिखता है तो आपको कोई कमफर्ट नहीं आएगा और यह चीज़ हमने कई बिजनसे में देखा है जा नाइका हो जुमैटो हो बहुत लगी कथा रहे हैं इस इस टाइब के बिजनसे अलग है लेकिन अभी भी प्रॉफिटेबल लिए और नुक्सान करें तो थोड़ा सा नए स्कूटर ने बाइक से लाइन के बारे में इतरा एक्साइट में मेरे हिसाब से तो नंबर कि वोलता है वोगी फॉलो में करत कर दो